Jay Hind दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों यहां पर आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आया हूं। जी हां दोस्तों, यहां पर मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि CISF में 2022 की सबसे बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन CISF ने जारी कर दिया है। साथियों, ये हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई के लिए वैकेंसी निकली हुई है। तो आप सभी का इंतजार खत्म हो चुका है। जो भी कैंडिडेट CISF में जाना चाहते हैं, जिनका सपना है वर्दी लेना, तो उन सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। और दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी बात है, ये मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए है, यानी कि लड़के और लड़कियाँ दोनों इसके फॉर्म को अप्लाई इस बार कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी दिक्कत किसी को भी नहीं होने वाली। तो इस video में आज मैं आप सभी को इसके बारे में ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा फॉर्म की स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या रहने वाली है, इसके साथ ही फीस आपकी कितनी लगेगी और इसमें age limit आपकी कितनी मांगी गई है और साथ में इसमें कितनी पोस्ट आई हैं, मेल की कितनी पोस्ट हैं, फीमेल की कितनी पोस्ट हैं और दोस्तों इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितना रखा गया है, इन सभी की जानकारी आज इस video में मिलने वाली है। इसके साथ ही इसके फिजिकल में क्या-क्या करवाया जाएगा, इसमें हाइट, वेट, चेस्ट कितनी होनी चाहिए मेल फीमेल के लिए और selection process इसमें क्या रहने वाला है, इसका फिजिकल आपका कब करवाया जाएगा, इन सभी की जानकारी आपको एक ही video में मिलने वाली है। इसलिए आज मेरी रिक्वेस्ट है कि इस video को आप पूरा जरूर देखिएगा, इससे आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे एक ही video में, आपको दूसरी कोई वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए साथियों, बिना टाइम वेस्ट के video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये CISF का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, चाहें तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक video में दे दूंगा मैं। दोस्तों यहाँ पर स्टार्टिंग डेट आपको मैं बता देता हूँ, 26/9/2022, यानी कि 26 सितंबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 25 अक्टूबर 2022 रहने वाली है। तो 26 सितंबर से आप इसका फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हो, यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। और यहाँ पर नीचे दे रखा है मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर किसी को भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, चाहे लड़के हों आप या लड़कियाँ, दोनों इसके फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोनों की वैकेंसी निकली हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर पे स्केल के बारे में दे रखा है, एएसआई के बारे में दे रखा है, पे लेवल फिफ्थ पे लेवल से एएसआई को मिलेगा। यहाँ पर एएसआई का जो पे स्केल रहेगा वो 29,200 से 92,300 के बीच रहने वाला है। और बात करें हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, तो पे लेवल फोर्थ पे लेवल से यहाँ पर आपको पे स्केल मिलेगा। यहाँ पर 25,500 से 81,100 रुपये आपका पे स्केल रहने वाला है हेड कांस्टेबल का। तो ये तो हो गया पे स्केल की बात। अब बात करते हैं वैकेंसीज की। वैकेंसीज यहाँ पर कितनी आई हैं, तो यहाँ पर एएसआई के लिए टोटल वैकेंसीज 122 हैं, जहाँ पर मेल कैंडिडेट के लिए 94 वैकेंसी हैं और फीमेल के लिए 10 वैकेंसी है। इसके साथ ही डिपार्टमेंटल के लिए 18 वैकेंसीज एएसआई की निकली हुई हैं। तो इस तरीके से 122 पोस्ट हैं। अब बात करते हैं हेड कांस्टेबल की, तो टोटल हेड कांस्टेबल में 418 पोस्ट निकली हुई हैं। यहाँ पर मेल कैंडिडेट की 319 पोस्ट हैं और फीमेल कैंडिडेट की 36 यानी कि 36 पोस्ट दी हुई हैं। और डिपार्टमेंटल वैकेंसी यहाँ पर 63 रखी गई है हेड कांस्टेबल की। तो इस तरीके से 418 पोस्ट यहाँ पर निकाली हुई है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए। तो ये तो हो गई आपके वैकेंसीज के लेकर। अब बात करते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ चलती हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सबसे पहले देखते हैं एएसआई के लिए। तो यहाँ पर एएसआई और हेड कांस्टेबल दोनों के लिए दे रखा है, सेम ही है। यहाँ पर अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है तो आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली, हेड कांस्टेबल का भी और एएसआई का भी। तो हेड कांस्टेबल और एएसआई के लिए यहाँ पर अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है, किसी भी बोर्ड से, इंडिया के किसी भी कोने में आप रहते हैं, किसी भी राज्य में रहते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है किसी भी सब्जेक्ट से, अगर आप ट्वेल्थ में पास हैं तो आप इसका फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिएगा। ये मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है आप सभी से, क्योंकि CISF एक बहुत बढ़िया वैकेंसी है, तो आप इसका फॉर्म जरूर भरिएगा अगर आपने ट्वेल्थ पास कर ली है। बात करते हैं नीचे एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ पर आपकी एज 18 से 25 साल के बीच होनी चाहिए और यहाँ पर इसके साथ ही एससी, एसटी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए एज में रिलैक्सेशन है रूल्स के अकॉर्डिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओबीसी के लिए 3 साल का, एससी एसटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों ये तो हो गई इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। अब देखते हैं यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड। फिजिकल स्टैंडर्ड में सबसे पहले बात करते हैं हाइट की। तो यहाँ पर मेल कैंडिडेट की हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की 155 सेंटीमीटर मिनिमम हाइट यहाँ पर रखी गई है। इसके साथ ही हाइट में यहाँ पर रिलैक्सेशन भी आपको देखने को मिलेगा। अगर आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर आप सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, आसाम, हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर, इन सभी राज्यों से आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर हाइट में रिलैक्सेशन मिलेगा। मेल कैंडिडेट की हाइट यहाँ पर एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट की 150 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट रखी गई है। अगर जो कैंडिडेट इन राज्यों से बिलोंग करता है या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करता है उनके लिए यहाँ पर ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और अनरिजर्व के लिए हाइट में कोई भी छूट नहीं है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से यहाँ पर इसका एलिजिबिलिटी कंडीशंस हो गई, यहाँ पर हाइट हो गई। आप देखते हैं यहाँ पर चेस्ट, तो चेस्ट यहाँ पर मेल कैंडिडेट की मापी जाएगी। चेस्ट आपकी 77 से 82 सेंटीमीटर होनी चाहिए और यहाँ पर फीमेल की कोई भी चेस्ट मेजरमेंट यहाँ पर नहीं होता है। अब बात करते हैं यहाँ पर नीचे की तरफ चलते हैं, क्या दे रखा है यहाँ पर, टाइपिंग दे रखा है। दोस्तों यहाँ पर आपका स्किल टेस्ट करवाया जाएगा, यानी कि आपको टाइपिंग आनी चाहिए, आपका टाइपिंग टेस्ट वहाँ पर होगा। तो अगर आपको अभी टाइपिंग नहीं आती है तो कोई भी दिक्कत लेने वाली आपको बात नहीं है, आप बाद में सीख लीजिएगा। यहाँ पर आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। बात करें सर्टिफिकेट की, तो यहाँ पर आपको कोई भी सर्टिफिकेट नहीं देना होता। टाइपिंग का कोई भी सर्टिफिकेट आपका वहाँ पर नहीं मांगा जाता, केवल आपका टाइपिंग टेस्ट होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो ये चीज़ हो गई, टाइपिंग आपको आनी चाहिए। अब यहाँ पर आपका मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में दे रखा है, यहाँ आप देख सकते हैं, ये कोई भी दिक्कत इसमें आपको नहीं होने वाली।
तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ चलते हैं, क्या दे रखा है। तो साथियों यहाँ पर बता रखा है आप कैसे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आप CISF की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन आपको करना होगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, CISF की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप इसका आवेदन 26 सितंबर 2022 से कर दीजिएगा। तो इसके जो ऑनलाइन आवेदन है वो 26 सितंबर से स्टार्ट होने वाले हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ एप्लीकेशन फ़ीस की, यहाँ पर आपकी कितनी फ़ीस लगने वाली है। तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ आपके लगने वाले हैं। हंड्रेड रुपीज़ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लगेंगे। इसके साथ ही एससी, एसटी और फीमेल की यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगने वाली। फ्री में आप इसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, कोई दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपकी कोई भी फीस नहीं लगने वाली एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट की। अब बात करते हैं यहाँ पर रिक्रूटमेंट प्रोसेस की, यानी कि इसका selection process क्या रहने वाला है। तो साथियों जब आप इसका यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर दोगे तो उसके एक से डेढ़ महीने बाद आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। वो एडमिट कार्ड आपका फिजिकल के लिए जारी होता है। फिजिकल में वहाँ पर आपको बुलाया जाएगा। वहाँ पे सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट चेक वहाँ पर करेंगे। उसके बाद आपका पीएसटी होगा। पीएसटी में आपका हाइट, वेट और चेस्ट, इन तीनों का मेजरमेंट होता है। हाइट, वेट, चेस्ट के बारे में मैंने ऊपर आपको बता दिया, पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी। यहाँ पर आपकी कोई भी रनिंग, दौड़ वगैरह यहाँ पर नहीं होने वाली, केवल हाइट, वेट और चेस्ट, ये तीनों चीज़ें आपकी फिजिकल में मापी जाएंगी। तो दोस्तों जो कैंडिडेट फिजिकल पास कर लेगा उसके बाद उसका रिटन एग्जाम होगा। आपका जो रिटन एग्जाम है वो सीबीटी या फिर ओएमआर सीट पर लिया जा सकता है। रिटन एग्जाम में आपके टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे। 100 क्वेश्चन आपके चार सब्जेक्ट से आएंगे। जनरल इंटेलिजेंस से 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 मार्क्स आपके उसके दिए जाएंगे। उसके बाद जनरल नॉलेज के 25 क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद अर्थमेटिक यानी कि मैथ के 25 आएंगे। उसके बाद जनरल इंग्लिश या हिंदी आपकी 25 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, जो कि 25-25 मार्क्स की आपके होंगे। तो इस तरीके से 100 क्वेश्चन आपके 100 नंबर के होंगे, जिसके लिए आपको 120 मिनट का समय दिया जाएगा और यहाँ पर आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। तो इस तरीके से आपका पूरा सीबीटी हो जाएगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड या फिर ओएमआर बेस्ड आपका एग्जाम हो जाएगा। जो कैंडिडेट एग्जाम को पास कर लेगा उसके बाद उसका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपका टाइपिंग करवाया जाएगा। टाइपिंग आपको वहाँ पर आनी चाहिए। टाइपिंग जो कैंडिडेट पास कर लेगा उसके बाद उसका मेडिकल होगा। मेडिकल के लिए वहां पर बुलाया जाएगा। मेडिकल में उनका फुल बॉडी का आपका चेकअप किया जाता है, आपको ये पता ही होगा। उसके बाद आपका जो है पूरा selection process कंप्लीट हो जाता है और उसके बाद लास्ट में फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होती है, जिसके अकॉर्डिंग आपको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाता है और ट्रेनिंग के लिए वहां पर आपको बुला लिया जाएगा। तो इस तरीके से पूरा selection process दोस्तों इसका रहने वाला है। तो दोस्तों इस video में मैंने आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दे दी है। अगर अब भी आपका कोई डाउट या सवाल है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिएगा, हम अलग से उसके ऊपर एक video बना देंगे। दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो video को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और दोस्तों CISF की इस भर्ती से जुड़ी सभी अपडेट हम अपने चैनल पर सबसे पहले बनाएंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को भी ऑन कर देना ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंच जाए। तो दोस्तों, इस video में केवल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।